Well hello and welcome है दोस्तों आप सब लोगों का Tech MM पर एक बार फिर से। तो दोस्तों आज हम Unboxing करने वाले हैं samsung के F41 smartphone की। बहुत ही बढ़िया phone है दोस्तों और बहुत सारे फीचर के साथ आता है। अगर दोस्तों बात करते हैं इसके प्राइसिंग की तो Flipkart की बिग बिलियन डे सेल में इसका जो प्राइसिंग है वो रहने वाला है पंद्रह हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये। और आप उससे भी कम इस phone को कैसे बाय कर सकते हैं मैं वीडियो के लास्ट में आपको बताने वाला हूँ। तो क्या वीडियो के लास्ट तक बने रहना, सारी की सारी बातें आपको बताने वाला हूँ, सारे के सारे फीचर जो है डिटेल में एक्सप्लेन करने वाले हैं। सबसे पहले बात करते हैं इसकी बॉक्स पैकेजिंग की। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं Samsung F41 जो है यहाँ पे लिखा हुआ है। सबसे अच्छी बात यह है कि इसके अंदर हमें सुपर एमोलेड स्क्रीन देखने को मिलती है। ओके, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बॉक्स पे samsung की ब्रांडिंग है, F41 यहाँ पे लिखा गया है। और अगर हम साइड से यहाँ पे बॉक्स को देखते हैं तो यहाँ पे आपको Samsung Galaxy F41 की ब्रांडिंग देखने को मिलती है। पीछे की तरफ इसके जितने भी फीचर्स हैं वो सारे के सारे यहाँ पर एक्सप्लेन किए गए हैं। 64 मेगापिक्सल कैमरा इसमें मिलता है और यहाँ पे छह हज़ार एम एच की बैटरी, इसके अलावा Super AMOLED Display. यहाँ पे चौंसठ जीबी वेरिएंट मेरे पास है, छह GB RAM इसके अंदर देखने को मिलती है। अगर आप चाहते हैं ज़्यादा वेरिएंट वाला लेना, खैर आप छह GB RAM और one twenty eight G B storage वाले वेरिएंट के साथ भी जा सकते हैं। तो चलिए दोस्तों अब देर किस बात की, जल्दी से अनबॉक्स करते हैं अपने phone को और मैं आपको दिखाता हूं कि हमें इसके अंदर क्या-क्या चीज़ें देखने को मिलती हैं। तो चलिए जल्दी से अनबॉक्स कर लेते हैं। तो चलिए कर लेते हैं इसको जल्दी से कट और यहाँ पे हमने इसको ओपन कर दिया है। ओके, तो इसे ओपन कर लेते हैं और यहाँ पे आप देख सकते हैं पेपर वर्क ऊपर की तरफ हमें देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पे samsung की ब्रांडिंग की हुई है और यहाँ पे आपको सिम एजेक्टर टूल जो है वो देखने को मिल जाता है, क्विक स्टार्ट गाइड मिल जाती है, वारंटी कार्ड आपको यहाँ देखने को मिल जाता है। और ये रहा हमारा phone. तो यहाँ पे अपने phone को जल्दी से निकालते हैं बाहर। यहाँ पर हमारा samsung का F41 कुछ इस तरीके का दिखता है। अभी हमारे पास जो कलर है दोस्तों वो है Fusion Green. इसके अलावा फ्यूजन ब्लैक और फ्यूजन ब्लू भी आते हैं, तो आप खैर उनमें से भी चूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे phone जो है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लग रहा है। ओके, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं। अभी इसको बाद में अनरैप करेंगे, सबसे पहले मैं आपको सामान दिखाता हूँ क्या क्या मिलता है। तो सबसे पहले यहाँ पे हमें देखने को मिल जाती है सी टाइप चार्जिंग केबल। तो ये अच्छी बात है कि सी टाइप का पोर्ट हमें इस phone के अंदर देखने को मिल जाता है। और यहाँ पे एक चीज़ मैं बताना चाहूँगा कि केबल की लेंथ जो है मुझे थोड़ी सी छोटी लगी, थोड़ी सी और लंबी होनी चाहिए थी, तकरीबन डेढ़ मीटर आई थिंक. इसके अलावा दोस्तों बॉक्स के अंदर हमें नाइन वोल्ट का चार्जर भी देखने को मिल जाता है। हालांकि phone जो है फिफ्टीन वोल्ट की फास्ट चार्जिंग को भी सपोर्ट करता है, तो वो अलग से आप ले सकते हैं। और इसके अलावा हमें बॉक्स में और कुछ भी देखने को नहीं मिलता। और ये रहा हमारा phone. अगर बात करता हूँ इसके वेट की तो यहाँ पे 191 ग्राम का वेट जो है phone का हमें देखने को मिल जाता है। चलिए जल्दी से कर लेते हैं इसको अनरैप। और आप देख सकते हैं यहाँ पे डॉट नॉच वाला डिजाइन जो है स्क्रीन में दिया गया है। और सीरियसली दोस्तों ये जो Fusion Green कलर है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है। आप देख सकते हैं कितना मतलब जो शेड है ना ब्लैक एंड ग्रीन का, मतलब ज़बरदस्त है। चलिए जल्दी से कर लेते हैं अपने phone को ऑन। तो यहाँ पे Samsung Galaxy F41 लिख कर आ गया है, samsung की ब्रांडिंग।
और बहुत जल्दी बूटअप हो जाता है। खैर यहाँ पर थोड़े बहुत सेटअप हमें करना पड़ेगा, तो जल्दी जल्दी से कर लेते हैं इसको सेटअप। और यहाँ पर अब हमारा phone जो है फुल्ली सेटअप हो चुका है, सारी हमने आईडी वाईडीज डाल दी हैं और पूरी तरह से phone को कर देंगे रेडी। तो यहाँ पे हमारा Samsung F41 जो है पूरी तरीके से रेडी हो चुका है। दोस्तों पहली चीज़ जो इसमें आप नोटिस करेंगे वो है इसकी स्क्रीन, क्योंकि यहाँ पे सुपर एमोलेड पैनल मिलता है तो आप देख सकते हैं कलर कितने ज़्यादा अच्छे आ रहे हैं। इसकी बैक जो है दोस्तों वो भी काफ़ी ज़्यादा कमाल की, और ख़ास बात यह है कि इसमें 64 मेगापिक्सल का कैमरा आपको देखने को मिल जाता है, तो यानी कि जो पिक्चर्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा Amazing जो है आपको इस phone से मिलने वाली हैं। चलिए अब देर किस बात की, सबसे पहले बात करते हैं इसकी स्पेसिफिकेशन की। तो सबसे पहले दोस्तों हम बात करते हैं इसकी डिस्प्ले की। तो यहाँ पे हमें देखने को मिलती है 6.4 इंचेस की full H D S AMOLED infinity U display. दोस्तों जो एमोलेड पैनल होते हैं वो बहुत ही कमाल के कलर्स जो है प्रोड्यूस करते हैं, तो आप कोई भी कंटेंट इस पे देखते हैं आपको देखने में बहुत ही ज़्यादा मजा आता है। अब बात कर लेते हैं दोस्तों इसके प्रोसेसर की। तो यहाँ पे एक्सनोस का 9611 प्रोसेसर हमें देखने को मिलता है। इसके अलावा छह जीबी की रैम और साथ में 64 GB या फिर अगर दूसरा वेरिएंट आप लेते हैं तो 128 GB की स्टोरेज भी आपको देखने को मिल जाती है। अगर यहाँ पे बात करते हैं दोस्तों हम इसके कैमरा की, तो यहाँ पे हमें देखने को मिलता है 64 मेगापिक्सल का कैमरा और साथ में 5 मेगापिक्सल का कैमरा भी मिलता है जो कि हेल्प करता है आपको लाइव फोकस में। इसके अलावा 8 मेगापिक्सल का कैमरा जो कि अल्ट्रा वाइड कैमरा है, 123 डिग्री का फील्ड ऑफ व्यू जो है वो ले सकता है। और अगर हम बात करते हैं इसके Front Camera की, तो यहाँ पे हमें 32 मेगापिक्सल का Front Camera भी देखने को मिल जाता है। इसके अलावा अगर हम बात करते हैं इसके डिजाइन की, तो यहाँ पे स्लिम और स्लीक डिजाइन हमें देखने को मिलता है। वेट मैंने आपको बता ही दिया 191 ग्राम का जो है वेट इसमें देखने को मिल जाता है। बात करते हैं दोस्तों इसकी बैटरी की, तो यहाँ पे 6000 mAh की बैटरी हमें देखने को मिल जाती है। मैसिव बैटरी जो आपको जबरदस्त बैटरी बैकअप देने वाली है। साथ ही इस phone में आपको एक्सपेंडेबल मेमोरी कार्ड स्लॉट और साथ में सिम स्लॉट भी देखने को मिल जाता है। आप चाहें तो 512 GB तक इसकी मेमोरी को एक्सपेंड कर सकते हैं। और यहाँ पे राइट हैंड साइड में आप देखते हैं तो वॉल्यूम रॉकर और पावर बटन आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है और काफ़ी हैंडी है, काफ़ी ईजी तरीके से आप इसको एक्सेस कर सकते हैं। नीचे की तरफ अगर आप देखते हैं तो यहाँ पे आपको 3.5 mm का जैक मिल जाता है, सी टाइप पोर्ट और स्पीकर की प्लेसमेंट यहाँ पे की गई है। लेफ्ट हैंड साइड में यहाँ पे आपको सिम के लिए प्लेसमेंट मिल जाता है, मेमोरी कार्ड आप डालना चाहते हैं तो वो भी आप यहाँ पर डाल सकते हैं। दोस्तों phone के अंदर आपको काफ़ी सारी प्री इंस्टॉल्ड ऐप देखने को मिल जाएंगी, जैसे कि samsung की काफ़ी सारी ऐप्स हैं यहाँ पर जो मे बी आपके लिए यूजफुल हो सकती हैं, मे बी not. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं काफ़ी सारी जो एप्लीकेशन है आपको यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। गूगल की काफ़ी सारी एप्लीकेशन देखने को मिल जाती हैं यहाँ पर। इसके अलावा माइक्रोसॉफ्ट की ऐप्स हैं यहाँ पर, तो प्री इंस्टॉल आती हैं तो आपके लिए हेल्पफुल साबित हो सकती हैं। इसके अलावा यहाँ पे यूज़र इंटरफेस की बात करूँ तो सिमिलर सा ही है जैसे samsung के ज़्यादातर फ़ोनों में हमें देखने को मिलता है। और यहाँ पे आइकन्स बड़े हैं, एमोलेड स्क्रीन है तो काफ़ी पॉपअप होते हैं, कलर्स काफ़ी अच्छे आते हैं आइकन्स के, तो ऑल ओवर काफ़ी अच्छा लगता है मतलब phone अगर आप यूज़ करेंगे तो यहाँ पे एमोलेड पैनल होने की वजह से। तो यहाँ पे इन्फिनिटी जो you display के अंदर मिलती है।
तो काफ़ी बढ़िया लगती है, मतलब ऑल ओवर बेजल भी काफ़ी ज़्यादा पतले हैं। अगर आप सेटिंग्स के अंदर जाते हैं तो यहाँ पे आपको सारी बेसिक सेटिंग देखने को मिल जाएंगी। यहाँ phone F41 के बारे में सारी चीज़ें जो हैं यहाँ पर बताई गई हैं। अब यहाँ पे देख सकते हैं आप एंड्रॉयड वर्जन जो उसमें मिलता है एंड्रॉयड 10 आपको यहाँ देखने को मिल जाता है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं बैटरी से रिलेटेड यहाँ पर आपको जो है काफ़ी चीज़ें पता चल जाती हैं। यहाँ पे काफ़ी ऑप्शन मिल जाते हैं, बैटरी यूसेज आपने कितना किया है। हालांकि 6000 mAh की बैटरी है तो काफ़ी हैवी बैटरी बैकअप आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। पावर मोड भी आपको देखने को मिल जाता है। ऑल ओवर वैसे ज़रूरत आपको पड़ेगी नहीं, अगर जरूरत पड़ती है तो यहाँ पे सेविंग मोड डिफरेंट डिफरेंट दिए गए हैं। मैक्सिमम पावर सेविंग मोड करना है तो वो भी आप कर सकते हैं यहाँ पर। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे आ, मैं आपको दिखा देता हूँ ऐप पावर मैनेजमेंट भी आपको देखने को मिल जाता है कि कौन सी ऐप जो है कितना पावर जो है यहाँ पे कंज्यूम कर रही है। चार्जिंग, फास्ट चार्जिंग आप देख सकते हैं, एनेबल कर सकते हैं यहाँ पर। ओके, तो ये सारे फीचर जो है आपको इस वाले बैटरी वाले मोड में देखने को मिल जाता है। स्टोरेज की बात करते हैं, यहाँ पे 44 GB जो स्टोरेज है फिलहाल यहाँ पर अवेलेबल है, तो काफ़ी ज़्यादा स्टोरेज आप चाहना चाहें बढ़ाना तो आप बढ़ा भी सकते हैं। और इसके अलावा आप देख सकते हैं यहाँ पे सारी जो ऑप्शंस है मेमोरी के वो भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं, तो हर चीज़ को आप चेक कर सकते हैं। 2.3 GB जो है फिलहाल यहाँ पे हमारे पास जो रैम है वो अवेलेबल है। दोस्तों ऑल ओवर phone यहाँ पे काफ़ी अच्छा परफॉर्म करता है, आप देख सकते हैं काफ़ी स्मूथ जो है इसकी रनिंग हो रही है। अब दोस्तों यहाँ पे बात करते हैं डिस्प्ले की, तो बहुत ही Amazing डिस्प्ले यहाँ पे हमें देखने को मिलती है। यहाँ पे एस एमोलेड जो है इन्फिनिटी यू डिस्प्ले हमें देखने को मिलती है। 6.4 इंच की ये डिस्प्ले है और काफ़ी कमाल के जो कलर्स हैं वो यहाँ पे प्रोड्यूस करती है। तो कोई भी कंटेंट जब आप इस पे देखते हैं तो दोस्तों एमोलेड जितनी भी स्क्रीन होती है ना बहुत कमाल की होती है, मतलब आपका जो व्यूइंग एक्सपीरियंस होता है ना वो बहुत ज़्यादा अच्छा होता है, काफ़ी रिच हो जाता है, कलर्स काफ़ी ज़्यादा अच्छे आते हैं, मतलब बहुत ही ज़्यादा आपको रिचनेस एक महसूस होगी कलर्स के अंदर। ये चीज़ काफ़ी अच्छी है कि samsung ने इस phone के अंदर इस डिस्प्ले का इस्तेमाल किया है। अब यहाँ पे साइड एंगल भी आपके काफ़ी अच्छे रहते हैं कि अगर आप थोड़ा सा टिल्ट करते हैं phone को तो कलर शिफ्ट आपको ज़्यादा देखने को नहीं मिलते हैं। तो ऑल ओवर जो बेजल हैं वो भी काफ़ी ज़्यादा पतले हैं, तो इससे जो है डिस्प्ले थोड़ी सी और अट्रैक्टिव लगने लग जाती है। तो यहाँ पे सब जो साइज़ की बात करूँ तो 6.4 इंच काफ़ी परफेक्ट साइज है। तो ऑल ओवर डिस्प्ले तो मुझे काफ़ी अच्छी लगी। दोस्तों यहाँ पे बात करते हैं सिक्योरिटी की, तो यहाँ पे आपको पीछे की तरफ फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिल जाता है। इसके अलावा फेस रिकॉग्निशन भी इसके अंदर आपको देखने को मिल जाती है, तो वो भी आप यूज़ कर सकते हैं। पहले मैं आपको दिखा देता हूँ कि फिंगरप्रिंट सेंसर को किस तरीके से इस्तेमाल करना है। तो यहाँ पे हमने इसको ऑलरेडी सेटअप कर लिया है। तो अब यहाँ पे मैं दिखाता हूँ कि कितने ईजी तरीके से ये यहाँ पर वर्क करता है। तो यहाँ पे मैंने टैप किया, आप देखते हैं phone जो है अनलॉक हो चुका है। दोबारा करते हैं, अनलॉक हो चुका है। ओके, तो काफ़ी मतलब सही तरीके से वर्क करता है, ऐसा नहीं कि लैग करेगा या कुछ ऐसा करेगा, तो काफ़ी अच्छे तरीके से परफॉर्मेंस होती है। अब यहाँ पे अगर फेस से आप अनलॉक करना चाहते हैं तो वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ, कुछ इस तरीके से ये अनलॉक हो जाता है। तो यहाँ पे भी जो इसका मूवमेंट था वो काफ़ी ज़्यादा फास्ट था, तो आप देख सकते हैं जो इसने काफ़ी फास्टली जो है हमारे phone को अनलॉक कर दिया है। तो ऑल ओवर ये चीज़ जो है इसमें काफ़ी अच्छी देखने को मिलती है। अब चलिए बात करते हैं इसकी मेन हाईलाइट इसके कैमरे की, क्योंकि 64 मेगापिक्सल का कैमरा इसके अंदर हमें देखने को मिलता है। तो काफ़ी सारे फीचर्स आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। या आपको नॉर्मल मैं आपको फोटो क्लिक करके दिखाता हूँ, या फिर आप थोड़ा सा वाइड एंगल में लेना चाहते हैं तो आप देखते हैं कितना ज़्यादा वाइड यहाँ पर ये हो गया है। तो आजकल वाइड फोटोज़ लेने का काफ़ी ज़्यादा चलन है। तो यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ कि, कि पिक्चर क्वालिटी जो है वो काफ़ी डिसेंट ये करता है। लाइव फोकस में अगर आप फोटोज़ खींचना चाहते हैं कि आजकल ये भी चीज़ काफ़ी ज़्यादा चल रही है, तो वो फीचर भी आपको इस phone में देखने को मिल जाएगा।
तो आप यहाँ पर देख सकते हैं किस तरीके से हमारी जो इमेज की क्वालिटी है वो यहाँ पर चेंज हो रही है। तो लाइव फोकस में आप खींचना चाहते हैं तो ऑप्शन मिलता है आपको इस phone के अंदर। तो यहाँ पे कुछ सैंपल मैं आपको दिखा रहा हूँ कि किस तरीके से लाइव फोकस के अंदर जो फोटोज़ हैं वो हमारी यहाँ पर आती हैं। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे आपको मैं मोड में दिखाता हूँ, कुछ और सेटिंग मिल जाती है, पैनोरमा मोड मिल जाता है आपको यहाँ पर, फूड, उसके अलावा नाइट मिल जाता है। यहाँ पे कुछ बेसिक बेसिक नाइट स्केप अगर आप करना चाहते हैं तो वो सारी मिल जाती हैं। फोटोज़ की बात करते हैं तो यहाँ पे कुछ सैंपल और मैं आपको दिखाता हूँ, नॉर्मल फोटो मैंने लिए हैं। इसके अलावा स्लो मोशन अगर आप खींचने के शौकीन है तो डेफिनेटली सी बात है वो भी इसमें कर पाएंगे। ये दोबारा से लाइव फोकस आ जाता है। तो यहाँ पे मैं आपको कुछ और सैंपल दिखा रहा हूँ कि किस तरह के जो सैंपल्स इसके यहाँ पर आते हैं। दोस्तों यहाँ पे एक और चीज़ मैंने यहाँ पे गौर करी, जब भी आप 64 मेगापिक्सल में फोटो खींचते हैं तो यहाँ पे थ्री इस टू फोर के स्केल पे ही जो है आपको हाई रेजोल्यूशन के ऊपर 64 मेगापिक्सल की इमेजेस मिलती हैं और जो काफ़ी शार्प जो है यहाँ पर इमेजेस लेती हैं। और दोस्तों यहाँ पर हमें सिंगल टेक का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है। ये इस कैमरे का काफ़ी ज़्यादा Amazing फीचर है। अब उसमें बेसिकली होता क्या कि जैसे आप इसके अंदर स्विच करते हैं तो ये एक ही शॉट के बहुत सारे शॉट्स बना लेता है, तो वहाँ से जो शॉट सबसे ज़्यादा बेहतर होता है उसे आप यहाँ पर चुन सकते हैं। तो आप देख सकते हैं कि मैंने एक ही शॉट को यहाँ पर लिया था, पर यहाँ पे काफ़ी सारे शॉट्स हमें मिल गए हैं डिफरेंट डिफरेंट जो है आप देख सकते हैं क्या ज़बरदस्त स्टाइल जो है हमें देखने को मिलता है। तो यहाँ पे टोटली हमें सेवन जो है यहाँ पर मिल जाते हैं, तो जो भी आपको सही लगता है उसको आप यहाँ पर रख सकते हैं। तो ये जो चीज़ है ना ये बहुत ही ज़्यादा कमाल की है इस phone के अंदर। दोस्तों यहाँ पे बात करते हैं gaming की, तो यहाँ पे मैं आपको बैटरी का भी दिखाऊंगा कितना यूसेज हुआ है। सबसे पहले बैटरी आप देख लीजिए थर्टी फोर परसेंट है। यहाँ पे सी ओ डी का मैंने पूरा का पूरा मैच यहाँ पे प्ले किया और सीरियसली दोस्तों क्वालिटी तो यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा डिसेंट आ रही थी, आप यहाँ पे देख सकते हैं। और सबसे अच्छी बात यह है कि gaming तो खैर इसके ऊपर अच्छी हो रही थी, तो आप जो भी गेम इस पर करेंगे तो ऑब्वियसली सी बात है वो ठीक होने वाली है। पर यहाँ पे इसका जो बैटरी परफॉर्मेंस है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। मैंने पूरा मैच यहाँ पे प्ले किया तो यहाँ पे तकरीबन वन परसेंट जो मेरी बैटरी है वो यहाँ पर डाउन हुई। मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पे आप देख सकते हैं थर्टी फोर परसेंट थी पहले और यहाँ पे बैटरी थर्टी थ्री परसेंट है। तो ये बहुत बढ़िया चीज़ है। इसके अलावा गेम मोड वगैरह भी मिल जाता है, तो यहाँ पे बहुत सारी आपको सेटिंग देखने को मिल जाती है जिससे गेम में आप बिल्कुल भी डिस्टर्ब नहीं होते हैं। तो आप रिकॉर्ड करना चाहते हैं या फिर ब्लॉक करना चाहते हैं कुछ कॉल्स वगैरह को, मैसेजेस को, वो सारी की सारी चीज़ें जो हैं आप यहाँ पर इस ऐप की मदद से कर सकते हैं। और आप देख सकते हैं मॉनिटरिंग मेमोरी वगैरह, आपको मॉनिटरिंग टेम्परेचर करना है, वो सारे के सारे फीचर आपको यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। तो ये चीज़ काफ़ी ज़्यादा डिसेंट है। तो ऑल ओवर यहाँ पे अगर मल्टीटास्किंग की बात करूँ तो आपको इतनी भी ऐप्स आपने खोल रखी हैं तो डिसेंट परफॉर्म करता है। दोस्तों इस phone की जो लॉन्चिंग डेट है वो है सिक्सटीन ऑफ अक्टूबर को। तो ये phone आपको मिलने वाला है Flipkart के ऊपर। अब सबसे बड़ी बात यह है कि अगर आप बिग बिलियन डेज, आपको पता है कि इस टाइम सेल आ रही है Flipkart की, तो अगर आप उस दिन इसको बाय करते हैं तो ये आपको देखने को मिलेगा सिर्फ पंद्रह हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये में। दोस्तों साथ में आप ले सकते हैं यहाँ पर Flipkart का स्मार्ट अपग्रेड प्लान। तो यहाँ पे आपको बस सेवेंटी परसेंट जो अमाउंट है वो यहाँ पर देना है और बाकी का जो रिमेनिंग अमाउंट है आपको देना है एक साल बाद। तो ये phone आप ले सकते हैं सिर्फ दस हज़ार आठ सौ साठ रुपये का। तो खैर दोस्तों बहुत ही बढ़िया और Amazing ऑफर है ये। तो डेफिनेटली दोस्तों बीबीडी की सेल आ रही है तो आप इसको पहले से जो है इस चीज़ को ध्यान में रखना। और अगर आप ये phone बाय करना चाहते हैं तो यहाँ पे लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, तो वहां से जाकर आपको ईजिली बाय कर सकते हैं। तो दोस्तों साथ में आप लोगों के लिए भी एक स्पेशल सरप्राइज है इस phone को लेकर, तो जल्दी ही मेरी बीबीडी की वीडियो आएगी तो उसको देखना जरूर, क्योंकि वो स्पेशल सरप्राइज सिर्फ आप लोगों के लिए और उस दिन मैं रिवील करने वाला हूं। तो खैर दोस्तों आज की हमारी वीडियो samsung के F forty के बारे में थी। आपको वीडियो कैसी लगी है मुझे कमेंट करके जरूर बताना। तो खैर दोस्तों आज की वीडियो खैर यहीं तक थी। मैं उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आई होगी और अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को इस तरह की और वीडियोस के लिए शेयर करें। और दोस्तों अगर आपके मन में कोई भी सवाल हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में पूछना ना भूलें। तो फिर जल्दी मुलाकात होगी आपसे अगली वीडियो में और तब तक के लिए take care and bye bye.